एवरीवन तो कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब बढ़िया होंगे। तो आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो जैसे कि आज आप थंबनेल देख के समझ ही गए होंगे कि आज हम किस बारे में बात करने वाले हैं। तो आज हम HONDA HORNET 2.0 के ADVANTAGE और DISADVANTAGE के बारे में बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब हम शुरू करते हैं वीडियो। जैसे कि अब इसके DISADVANTAGE के बारे में पहले हम बात करेंगे कि जो भी मेरे भाई लोग हैं जिनके पास HONDA HORNET 2.0 है, जिन्होंने अभी परचेज़ करी है, उसके DISADVANTAGE क्या हैं, क्योंकि जो मुझे लगा ना कि इस गाड़ी में प्रॉब्लम है तो मैं उस बारे में आपको बताता हूँ। तो जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम मेरे को हुई थी गाड़ी लेने के बाद, वो हुई थी इसकी बैटरी का इश्यू आया था मेरे को। सिक्स मंथ के अंडर ही है ना वो मतलब ख़राब हो गई थी, तो बार बार मीटर बंद हो रहा था इस वजह से। फिर बाकी मैं कंपनी के पास गया तो कंपनी ने आसानी से मतलब मेरी बैटरी चेंज कर दी थी, मुझे ऐसे कोई प्रॉब्लम आई नहीं। उसके बाद जो दूसरी प्रॉब्लम आ रही है मुझे अभी प्रेजेंट में, वो आ रही है इसके लॉक की, जो है कि जैसे मैं कभी ऑन करता हूँ तो ऑन करने के बाद इसका मीटर बंद हो जाता है जैसे कभी, तो वो भी कोई दिक्कत नहीं, मेरी बात हो चुकी है होंडा पे। तो उन्होंने बोला कि आपकी जब भी नेक्स्ट सर्विस होगी उस टाइम पे हम एक बार सही चेक कर लेंगे कि क्या प्रॉब्लम आ रहा है, नहीं तो हम लॉक चेंज करके दे देंगे, ऐसी कोई प्रॉब्लम है नहीं। तो और जो तीसरी प्रॉब्लम है जो मुझे लगता है कि शायद मेरी गाड़ी में ही है या फिर HONDA HORNET 2.0 में आ ही रही है ये दिक्कत, तो वो आप लोग बताना मुझे कमेंट में कि ये आप लोगों के साथ भी है या फिर सिर्फ मेरे साथ ही हो रही है। तो उसके साथ ये कि जैसा अभी हमने बाइक पार्क कर रखी है, अब हम इसको थोड़ी देर बाद जैसे उठाएँगे कहीं पे भी जाने के लिए तो मिसिंग करती है। हम जैसे स्टार्ट करेंगे, स्टार्ट करने के बाद ऐसा नहीं कि मैं डायरेक्ट ही उसको ले जाता हूँ, थोड़े टाइम पे हम कोल्ड स्टार्ट करते हैं तो बट उसके बाद भी ये कि थोड़ा सा मिसिंग करती है, बट उसके बाद ये बढ़िया चलती है, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। तो बस एक ये इशू है, तो मैं जानना चाहता हूँ कि आप लोगों के साथ भी ये प्रॉब्लम हो रही है क्या, तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताना। और जो तीसरी वो चौथी प्रॉब्लम जो है वो मुझे ये लगती है कि इसके अंदर मेरी बाइक, मेरे जो सिंगल चैनल ABS है, इसमें शायद रियर भी होना चाहिए ABS, तो काफ़ी बेटर होता है इसका होना। और पांचवा पॉइंट हम ले लेते हैं। पांचवा पॉइंट ये है कि जो राइडर्स होते हैं ना, आपको पता है हम नाइट में भी ट्रैवल करते ही हैं, तो नाइट में सबसे ज़्यादा जो ज़रूरी होती है ना वो होती है एक बाइक की हेडलाइट, लाइट होती होनी चाहिए जो अच्छा फोकस दे। तो बस ये कि इसमें फोकस इतना मेरे को लगा नहीं, मतलब बाकी ठीक ठाक ऐसे प्रॉब्लम नहीं आती, बट थोड़ा और होना चाहिए। मैं ऐसा सोचता हूँ कि भाई अब ये कि मुझे इस चीज़ के लिए मुझे एक्स्ट्रा लाइट लगवानी पड़ेगी या फिर मैं इसमें एलईडी चेंज करवाऊँगा, तो उसकी भी हम वीडियो बनाएँगे, जब भी मैं इसको काम करवाऊँगा ना पूरे बाइक की वीडियो बनाएँगे। तो ये थे इसके DISADVANTAGE जो मुझे लगते हैं बाइक के बाकी, और हम इसके बारे में बात करते हैं। अब आती है हम इसके ADVANTAGE के बारे में बात करते हैं, जो मुझे लगता है कि सबसे पहला और बेस्ट मुझे ऐसा लगता है, काफ़ी लोग मेरे से पूछते हैं कि तूने HONDA HORNET 2. ही क्यों ली। तो देखो सबसे पहली चीज़ आती है, मैं होंडा पे ट्रस्ट करता हूँ, मुझे काफ़ी अच्छी लगती है होंडा की बाइक। और जो सबसे अच्छी चीज़ है इसकी प्राइस, वो आप जानते हैं आपके एरिया में आप समझ लेंगे क्या प्राइस में मिली है। वन एट्टी फोर सी सी में सबसे अच्छी बाइक मेरे को ये लगती है, क्योंकि इसका क्या है, एक तो हैवी लुक आता है, तो इस वजह से मैंने परचेज किया थी। दूसरा जो पॉइंट आता है इसका, वो ये आता है कि स्पीड काफ़ी अच्छी है 130 किलोमीटर 132 के आसपास से आराम से चल जाती है हाईवे पे, बहुत बढ़िया है। और जो तीसरा है इसका पॉइंट वो है कि एवरेज एवरेज आराम से ये फोर्टी फिफ्टी के आसपास आराम से निकालती है ये। तो मुझे काफ़ी अच्छी लगती है, मेरे को ज़्यादा हैवी नहीं लगती। और हम चौथा पॉइंट जो हमारा ये है कि इसकी सर्विस कॉस्ट सर्विस कॉस्ट इसकी इतनी हाई है ही नहीं गाइस बहुत सही इसकी सर्विस कॉस्ट आती है जो अभी तक जो चल रही है मेरी फ्री सर्विस है, वो मेरे लगभग शायद 500 या 600 लगते हैं बस। वो भी पॉलिश वगैरह मैं करवा लेता हूँ तो थोड़ा बहुत इतना लगता है। बाकी आप लोग पता है आज के टाइम पे सर्विस पाँच सौ रुपये में कोई बड़ी बात है ही नहीं। ठीक है, बहुत कम है मेरी नज़रों में तो अदर बाइक्स को मैं अगर कंपेयर करूँ तो। तो ये था चौथा पॉइंट और पांचवा पॉइंट ये है कि भगने में बहुत अच्छी ये गाड़ी है, मुझे बहुत अच्छी लगती है। बाकी साउंड इसका बहुत प्यारा है और इसकी तारीफ़ तो क्या ही करूँ मैं, ब्रेकिंग सिस्टम भी अब हालांकि एबीएस नहीं है बट ब्रेकिंग बहुत प्यारी है इसकी गाइस। और आवाज़ आवाज़ भी मुझे बहुत अच्छी लगती है। और छठा इसके तो फिर एडवांटेज तो मैं आपको गिनाता ही जाऊंगा ना तो शायद कम ही नहीं पड़ेंगे। जो छठा जो पॉइंट है वो उसके मेरे को इसके सस्पेंशन आगे के जो अच्छे लगते हैं, गोल्डन जो है ना ये आप देख रहे होंगे, ये बहुत प्यारे लगते हैं मुझे। बाकी हैजार्ड भी इसमें दे दिया है, सातवां पॉइंट आपको पता है, हैजार्ड भी इसमें दे ही रखा है कंपनी ने, तो वो भी अच्छा है इसके अंदर। बस थोड़ी सी गंदी हो रही है गाइस गाड़ी, बट कोई नहीं धुलवा दें क्योंकि गाड़ी होती रहती गंदी। बाकी इसमें कोई और प्रॉब्लम नहीं है गाइस, तो बस यही था। जैसे कि आपने देख लिया कि इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज मैंने आपको बता ही दिए हैं कि, कि गाड़ी में क्या क्या है। तो कमेंट करके ज़रूर बताना कि कोई मेरे से मिस हो गई हो तो आप ज़रूर मेरे को बता देना कि भाई ये चीज़ आपने नहीं बोली है, तो मैं ज़रूर उसको नेक्स्ट वीडियो में बोलूँगा। बाकी आप लोग देखो समझदार हो ही, तो मेरा सेकंड व्लॉग है यार गाइस, तो ठीक है धीरे धीरे सब सीख लेंगे, कोई दिक्कत है नहीं। तो बस यही था। अगर आपको वीडियो पसंद आए, अगर आप यहाँ तक पहुँच चुके हैं तो आपको I hope बढ़िया ही लगी होगी वीडियो, तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलना प्लीज़। तो बस यही है, तो आज का वीडियो हम यहीं क्लोज करते हैं। तो।